नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस video में हम डिस्कस करेंगे कि ओलोटोप आई ड्रॉप का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, ओलोटोप आई ड्रॉप को आंखों में कैसे डालना चाहिए और ओलोटोप आई ड्रॉप की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि ओलोटोप आई ड्रॉप को आंखों में डालते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। ओलोटोप एक ब्रांड नेम है। ओलोटोप आई ड्रॉप के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन ओलोपेटाडाइन होता है। ओलोटोप आई ड्रॉप का उपयोग आंखों में एलर्जी होने पर किया जाता है। आंखों में एलर्जी होने पर आंखों में जलन होना, आंखों में खुजली होना, आंखों का लाल होना, आंखों के आसपास सूजन होना और आंखों में आंसू अधिक आना आदि लक्षण आंखों में एलर्जी होने पर हो सकते हैं। ओलोटोप आई ड्रॉप आंखों की एलर्जी को ठीक करने में मदद करती है। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में ओलोटोप आई ड्रॉप की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में ओलोटोप आई ड्रॉप की वजह से कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे ओलोटोप आई ड्रॉप को आंखों में डालने के बाद आंखों की दृष्टि कुछ समय के लिए धुंधली हो सकती है। इसके अलावा ओलोटोप आई ड्रॉप की वजह से आंखों में जलन होना, आंखों में दर्द होना, आंखों में सूखापन होना, आंखों में किरकिरी महसूस होना, मुंह का स्वाद खराब होना, नाक में सूखापन होना और सिरदर्द होना आदि side effects olotop eye drop की वजह से हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि ओलोटोप आई ड्रॉप को कितनी बार आंखों में डालना रिकमेंडेड होता है। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर ओलोटोप आई ड्रॉप को दिन में दो बार आंखों में डालने की सलाह देते हैं, लेकिन ओलोटोप आई ड्रॉप की डोज उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको ओलोटोप आई ड्रॉप को आंखों में डालने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। दोस्तों, अगर आपको video पसंद आ रहा है तो कृपया video को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि ओलोटोप आई ड्रॉप को आंखों में डालते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। तीन साल से कम उम्र के बच्चों में ओलोटोप आई ड्रॉप का उपयोग करना रिकमेंडेड नहीं है। ओलोटोप आई ड्रॉप को आंखों में डालने के बाद कम से कम तीस मिनट तक किसी अन्य दूसरी आई ड्रॉप को नहीं डालना चाहिए। ओलोटोप आई ड्रॉप को आंखों में डालने के बाद ओलोटोप आई ड्रॉप के ढक्कन को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए और ओलोटोप आई ड्रॉप की बोतल की चोंच को कभी भी उंगली या हाथ से नहीं छूना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने की वजह से आंखों में इन्फेक्शन हो सकता है। अभी इसके बारे में पर्याप्त डेटा अवेलेबल नहीं है कि ओलोटोप आई ड्रॉप प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को नुकसान पहुंचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादातर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ओलोटोप आई ड्रॉप को न डालने की ही सलाह देते हैं, लेकिन बहुत ज्यादा जरूरत पड़ने पर डॉक्टर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ओलोटोप आई ड्रॉप को आंखों में डालने की सलाह दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ओलोटोप आई ड्रॉप से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।